नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हंगरी स्पिरिट्स में हंगरी स्पिरिट्स देख रहे हैं सारे दर्शकों का मैं अंजु शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ तो अनुपौमा की आज की कड़ी जी हाँ अच्छी थी बहुत अच्छी थी अब क्योंकि काफी सारे ट्यूस्ट अनुपौमा में आने वाले हैं इसलिए मज़ा भी बहुत सारा आने वाला है आप लोगोंने अपने audio's भेजे हैं अपने review's भेजे हैं उनको मैं ज़रूर सुनाओंगी मगर पहले वही निवेदन जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है किरपया कर लिजे साथ में दोस्तों बैल आइकोन दबाईएगा ताकि आपको हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें तो सुनिए आपके अपने ओडियो तो कल का एपिसोट भी बहुत अच्छा था मान का कॉन्वजेशन बहुत अच्छा था कही ना कही अभी ये मान की बीच में थोड़ा सा प्रोग्रेशन दिख रहा है कि जब अनुच स्पेस मांग रहे है जब उसने अनुसे कहा कि थोड़ी देर मुझे अकेला छोड़ो तो अनुच ने वो किया बट वहां दर्वाजे के बाहर खड़ी थी उसे पता था शायद अनुच उसको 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 तो ये कही ना कही अभी ये थोड़ा सा चेंजिस दिख रहे है मतलब अनुपमा भी पुश नहीं कर रही अनुच को जब वो जब वो स्पेस मांग रहे है तो वो दे रही है और जैसे उसने मतलब फिर बाद में जैसे अनुच ने उसका पूरा दर्द बताया वो बहुत बुरा लगा वो सब सुनके क्या-क्या सहन किया है उसने अनात आश्रम में वो कही ना कि जायस भी है आठ साल का बच्चा क्योंक अनुपमा ने भी मुझे अच्छा लगा कि अनुपमा ने भी माफी मांगी उसे वो रियलाइज हुआ कि उसने गल्ती की ये करके उसे वो मतलब कही ना कही वो एक्साइटमेंट में उसने अनुच के घाव को और कुरेद दिया तो आम हैपी कि उसने वो अक्नॉलेज किया और उसे भी वो बुरा लगा उसे भी वो गिल्टी फिलिंग हुई और उसके बाद जो दोनों का जो कॉन्वरेशन हुआ यही यही मिसिंग था दोनों में कि पहले ऐसा लग रहा था कि सब वन साइड़ लग रहा था कि चलो अनुपमा बोल रहे है तो अनुझ सिफ उसको हा ठीक हाम हाम यह रिलेशन्शिप में नहीं चलता कहीं न कहीं मैं चाहती थी कि अनुझ और ओपन अप हो और वो जितना वो खुलेगा उतना ही अनुपमा उसको और सब्सक्राइगी और वैसी अनुपमा भी अनुझ को समझे अपने जो भी डिसिजन्स हो यह उसे फोर्स ना किया उसको तो I'm happy उसने कल सुना अनुज ने भी अपना जो भी जो अंदर का जो भडास थी वो जो निकाल दी तो वो बहुत अच्छा लगा मान का सीन and मालती देवी को शाह उस भेजना मतला अभी कोई option नहीं था क्योंकि कहीं उस उन्हें छोड़ भी नहीं सकते कैसे रात को अकेले अंदेरे में बापु जी ने खुद वॉलिंटियर किया कि मालती देवी को हम संभालेगे तुम अनुज को संभालो तो कईना कि वो टाइम पे सही भी लगा कि कोई option नहीं था तो अभी चलो फिलाल टेंपरेरे लिए भी मालती देवी को शाह उस में भीज लगा ऐसे बंटी तो मालती देवी ने भले गल्ती की, उन्होंने वो गुनास वाटेर वी जो भी भी धात है, उनकी बीच की बात है बाग को इतना सुनाने की ज़रुषत नहीं थी, क्यignonकि बाग भी कुछ दूद्की धुलीं ही नहीं थैंibenोट गलत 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 चीजें कि अ अनुपमा के साथ, बहुत सताया है उतने 25 साल की शादी में अनुपमा और वनराज के, तो सास है तो इसका मतलब यह नहीं कि फ्री पास मिल गया कि सास है तो मैं कुछ भी करू अपने बहु के साथ, आज यह जो सिनारी थी मालती देवी को वो बहुत इंसेंसिटिव था और ब बाज यसी ओरत से यह सुनना तो डेफिनेटली मालती देवी डिजर्व नहीं करती है, I'm sorry, यह मुझे बहुत आज का वो सीन बहुत बुरा लगा, भले मालती देवी ने गलत किया है बट यह नहीं, यह बहुत ही एक्स्ट्रीम लेवल के वाइलनेस जो बोलते है ना बहुत सा खुश करने के लिए वो एक ड्रॉइंग बनाई, वो पापा बेटी का सीन भी आज अच्छा लगा, अनुच का ना मुझे एक अच्छा लगता है कि कोई भी हो, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, अनुपमा उसकी पत्नी हो या छोटी उसकी बेटी हो, कोई भी अगर उ पोजिटिविटी का लगी एनरजी लेके आते स्क्रीन पर, तो अच्छा लगा, अनुच ने हमेशे छोटी को आप करके बुलाए, तो वो एक अलगी वाई बाती है, जब बच्चे को अपने, वो एक रिस्पेक्ट देता है, कोई भी लड़की हो, औरत हो, वो जब भी आप बोलता न, तो उसका, एक उस अलगी लगता है, मतलब बच्चे को वैसे तुम, तु तड़ाख, मतलब करते हैं, उससे यह नहीं बोलरे कि है गलत है, बट वो जब बेटी को आप जैसे बोलता है, तो एक अलगी कानों को सुनने में एक सुकोन जैसा लगता है, कि वो बेटी एक इंडिविजिल लेवल पे उसको वो रिस्पेक करता है तो अच्छा लगा वो सब सुनके और आज जो गाड़ी में जो कॉन्वसेशन था अनुपमा अनुच का तो इस बार मतलब दोनों ही अपने जगह पे सही है यह नहीं के रिए अनुच गलत है या फिर अनुपमा गलत सब रिकलेक्ट हो गाए तो फिर हो उस हिसाब से सोच रहा है इसके लिए वो नहीं चाहता मालती देवी उसके नज़रों के सामने वो कब तक वो पेन सेहन करेगा अनुपमा का भी यह कहना कि मालती देवी मतलब बुजूर्ग है तो कैसे मतलब ऐसे रात को घर से निकाल दे अनुपमा की बात भी सही है उसका पॉइंट आफ भी सही है अनुपमा की बात भी सही है तो ये ये जो सिचुएशन है ये मतलब ये कॉनफलिक्ट जो है ये सही कॉनफलिक्ट है इसमें हम दोश किसी को भी नहीं दे सकते तो अभी देखना पड़ेगा क्योंकि ये बोलते हैं ना कुछ कुछ चीज़ें हमारे हाथ में नहीं होती वो समय पर चोड़ना पड़ता है ये बोलते हैं जैसे आज अनुपमा उसको समझा रही थी कि आप भी नहीं चाहते कि मतलब आप भी ऐसे घर से नहीं निकाल सकते हैं और वो सुनने की मूर में नहीं था तो वो बोला कि वाटेवर जो भी है करके ऐसे उसने बोला फिर भी आनुपमा ने बोला नहीं यह आप गलत करें तो यह अच्छी बात है अगर कोई गलत कर रहा है तो उसको बताओ सामने वैसे आनुच भी करते हैं हमेशे आनुपमा के साथ कि तुम गलत करें तो तुम ऐसे करो तो यही तो म की खासियत हैं यही मैं चाहती थी कि कुछ दिनों से यह जो भी डिस अग्रेमेंट है वो हिच की चाहत थी उन में कि कैसे बोले क्या बोले और माया ट्रैक में यह बहुत हो और इम ग्लाड कि उसके बाद अभी थोड़ा थोड़ा प्रोग्रेशन इनके रिलेशन्शिप में द अभी देखते आगे कि अभी कल जैसे गनपती जीगा आगमन होगा का पाड़ी हाउस में अभी समर को मतला अभी एक वो थोड़ा सा एक जलक अभी दिखाए कि डांस करते करते समर स्लिप हो गया और वो पीछे वो कैंडल स्टैंड पे उसका सर लगने वाला था बड़ वापस अनूपमायन अनुच के बीच मैं अभी वो एक शौट उसका है तो इस बार वापस फूट डालेगा यह अनूपमायन अनुच के बीच में इनके शादी को बरबाद करने के लिए वापस यह समर के बहाने अभी एवापस कुछ ना कुछ हंगामा करे गई तब यही द कुछ ड्रास्टिक गुछ आक्सिडेन जैसे हो सकता है शायद वह बोलते हैं ऐसे मरने की हालत में हो सकता है बट वह जिन्दा हो जाएगा अभी बपा तो आप विगना तो वह हरते हैं तो आप तो एसे कुछ ड्रास्टिक होगा वह फिली ऐसा ना हो बट देखते आगे कि अच्छा लगा आज का एपिसोड भी अच्छा लगा और आएम शूर आगे के ट्रैक में भी बहुत ही अच्छा होगा क्योंकि एक साइड में अनु एन समर माबिटे हैं तो एक साइड पर आनु जन मालती देवी अजमाबिटे हैं तो इंट्रेस्टिंग होगा देखने के लिए तो बस आज के लिए पना ही थैंक यू सो मॉच गुट मॉनिंग अंजु मैं मैं सीमा गुपता सिर्शा से मैं स्वार्थ से परिपूर्ण है शा परिवार अनुकमा ने इस घर के लिए खुद को भुला दिया चाहे वो वन्राज के साथ रिष्टे में थी या फिर नह ही लेकिन अनुकमा ने और किसी भी रिष्टे को वन्राज के कारण बली नहीं चड़ाया बाबुजी और बा उन्हें अपने माबाप समझा बच्चे तो है ही उसके उनके लिए अपने आपको लुटाया कसूर वन्राज करता रहा और मेहनत बिगड़ी स्थिति को सबारने म अनुकमा ने की लेकिन मालती देवी को तो दो चार दिर रखने की हिम्मत भी नहीं जुटा पाई ये कहने की अनुकमा शांपरिवार को या फिर वो जानती थी कि बाव और वन्राज कोश्चन मार्क लगा देंगे इस बात पर अनुकमा हर हाल में अनुझ के इस अधूरेपन को पूरा करना चाहती है उसे पता है कि अनुझ कितना तडपा है अपनी मा के लिए उसे उमीद भी है आज नहीं तो कल अनुज का गुस्सा उत्रेगा और वो अपनी मां को सभी कार कर लेगा इसी इंतजार में है नुपमा वो अनुज की बात रख कर मालती देवी को अनुज से कुछ दूर रख रही है ताकि जब गुस्सा ठंडा हो जाए तो वो अनुज को उसकी मां दे दे कोर भीगे हैं आँखों के कोर भीगे हैं आँखों के मां आकर तू पोंच दे आँचल से तेरे ना सुनी कभी लोरी तेरी ना उठाए तूने नखरे मेरे समेट कर आँचल में अपने गम चालिस साल के आज पीले मा तू करजा है गुस्से का मेरे सर पर चड़ रहा चल मा अपने आँचों की बार से सब धो दे तू मालती देवी को अपने किये का पस्तावा बहुत है लेकिन गुजरा समे कभी वापिस तो नहीं आया ना शर्मिन्दा हु मैं नहीं की कोई मालिश तुम्हारी तुम्हारे बच्पन को ना मैंने जिया तुम्हें खेलते हुए ना मैंने देखा कसूरवार हुँ तुम्हारी बच्चे मेरे जो चाहे तू दे दे सजा मुझे तेरी सजा को समझकर परशाद मैं अपना लूँगी अपने अंग संग अभी भी मालती देवी को अपने जीने की पड़ी है अनुच के जीने की नहीं अपने बेटे को पाने की इसी लिए अनुखमा से जिद कर रही है कि मुझे मेरे बेटे के पास रहने दू अनुच की तकलीफ उसके लिए सरवोपरी नहीं सच कहूं तो लगता है कि मालती देवी मा के माइने समझने में अभी भी फेल है हेलो अनुच जी आपको और मेरी सारी सहलियों को मेरा प्यार बना नमस्ते तैंक यू मनिशा जी और शद्दा आप लोगों का मेरा ख्याल है कि मैं कैसी हूं तो मैं बहुत अच्छी हूं हम लोग मेरा और मेरा परिवार पूरी तरह से सेफ है नागपूर में तुफानी बारिश हुए। अर बहुत जादा डरावना था वह पूरी रात डरावनी थी हम लोगों के लिए क्योंकि जब बारिश शुरूई तो इतने तुफान के साथ ही शुरूई और बहुत डर एएग थे हम लोग कि क्या होगा अगले पल कहा कि जो वाइरल हुए तो वो वीडियो सही में सही थे कुछ वी पर फेक नहीं था जाह झांघोर के अश सा में जाहते ता नागपूर का अज वह ठेलट innovations ज़े कुछ ए्रियों में यह कोड़ू mutta जहने नदिया हैं वहां पर अँन गरों में तो वह बुट का च रुषा है वहाँ बध कफ़ ही रव chant पहूसे मैं जय सways आफी मोसा में गणेशी बपपा गाता हो जो शेटों पूलाते है तो वहाँ औहाँ पई उन लोगों नुकसा फूल का नुकसान हूआ प्रफसल कि पाज़ आप जहां पर जिनके गर में पानी गूज गया उनके घर कर सामान बहे गया और बहुत जीजेव तो है उबाद तो कोई यह नहीं कह सकते कि वहा तकलिफ नहीं हुए तो जादा नुकसान वे नाखपूर में उस दिन का और उच्छ लोगों कि शायद इसम कुछ लोग हस्पिटल तक पहुच नहीं पाए इस बारिश में जिनका इमर्जंसी आता है वो तो बहुत मुखसान वा नापपूर में अपर हम लोग सेफ हैं और आज के शो के बारे में बोलूंगी कि आज का शो आपने मैंने आपका भी वीडियो देखा तो सही का आपने बा तो बहुत गलत तरीके से बाच में अपने अपनी रखी तो बहुत गलत तो और थोड़ा नाराज है कि वह जैआ महने गलत किया और यह मलती दे और जिसने मेरे बच्चों को तफलिप देने की कोशिश है हम लोग बगवारे से हम्हें थे हो उस अब एक ताई का थीग पर वो जो बोलना कि डूब मरो या किसी रेल की पठ्री में आ जा तो किसी को एक तरह से सुसाइट करने के लिए उकसाना है हुआ इस ताइब की बाते उस इंसान के सामने करना तो वो गलत है बाप बिल्कुल तरह से गलत है पर आजा बापु जी बहुत क्यूट लगे तो क्या होगा अनुप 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 मैं अजी जब करती थी जैसे सब को शीकायत है कि अनुगमा मनमानी करती है अनुगमा जो भी बोलती तो अनुझ मान लेता है ताज अनुझ ने बहुत अच्छा का कि नहीं मुझे मालकी डेडी के साथ नहीं रहना है और उनको चाहिं तो गणेश्भी शर्जन के बाद उनको के जिए मुझे जिन्देगी से जाना ही होगा उनका लिए म मैनने जो ब्यस्का की ओँब कि कि जगЕ की बात काता कि वहां पे सा उनका झान है उनको यहां नहीं सिए उसमें नहीं जाना ची तो वोन बहुत है घू अच्छा मैं ज्या हम इंशका लो हुद के लिए ौर सब की अनुपा मा पे डाल देते हैं, तो आज मिझा अच्या लगा, और अनुपा मा के लिए चला, और अनुच बोला, वो उसके लिए चला हो, यह न चाहिए खुद के भी डीजिजन हो न चाहिए, पती पदनी है, पहार काता इस तरह लमें, कि हर बार थ मानेंगा, और अनुपा मा जो है आज गुस्सा है आज गुस्से में निकाल देग्य है अगर उस मा को अगर बाद। तब करती है तब अगर तो कि अ हमरे गुस्ते बऌती है जो भी रूप की hypocod मा पिख यहां ले लिए जो से अलते कि दो हम उता हाई ए घुश की अंवात अचे होरी अनुपमा अर्ट करती है या टाथ फिन अनुपमा वेता हुषि हमां नचे लोम, तो वाह बाता है? अनुपमा वुक्ष ने फैसला हुचाए थेहा नचा जब सकते हिघा हुच्ट. वाह बिश्चक नि बपान के देनगी। अर्ऺ कि कोमें को छेब कहा है। वाह बाता है, वाह बाता होाइव लिए. उसको नहीं पता था कि मालती देवी ने अनुच को क्यो चोड़ा, वो तो अनुच की माँ है, कोशी कुशी अनुच को कुशी देने के लिए ही वह आरी थी, वो यह सोची थी कि इतना बड़ा गिप्ट हो का अनुच के बड़े पर उसे इतनी बड़ी कुशी में लेगी कि हमेशा चिला चिला कि अगर अनुच बोल रहे हैं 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 तो वो अनुच बोलता, अनुच को बोलती, पर जब वो अंदर चला गया तो उसने कुछ ना कुछ रोतना था, तो ठीक है बलाओ बापुजी का कि बापुजी ने कहा कि मैं अपने साथ ले जाता हूं, तो अनुच का जाने देती, तिने रात में, एक और जो बीमार है, जिसक कि अनुच को बहुत जादा तकलिफ, अनुच को ना, उसका दर्द तो वही समझ सकता है, जो हो यह उस दर्द से निकला है, तो सच में अनुच गलत नहीं है, अनुच अगर डिसीजन ले रहा है, कि मालती देवी के साथ नहीं रहना तो उसका अपना फैसला है, क्योंकि तक क्रण च्राफ है यह उसी इन मीचिल तो कहींगज तक आर अनुच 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 ले पात को नहीं है, क्यों कऊ संजय सकते हैं, क्यों संजहा रहा है कौन समझाएगा तो वह अलग बात है और आज कार में भी बहुत अशे लगा वह भी था और कल कहा था कि अनुपामा पीछे पीछे नहीं आई तो क्यों इसले नहीं आई और अनुज में कोई गुस्से में नहीं कहा उसे वह अक्केला रहना चाहता है कुछ ताइम उसे होगी अनुज की बात मांके और तुरंट जैसे उसे आवा जाये तो तुरंट अंदर भी आई संभाला अनुज को रादबर संभाला जैसे कि आमने आज देखा कि अनुपमा अनुज को अनुज को समाल रही है उसकी गोदी में सर रखे वह सोरा रादबर जागी होगी होगी यही तो है अनुपमा का प्यार, यही है अनुपमा का प्यार, और अनुपमा जान बुझ के सचकल मुझे सीमा जी काडियो, बहुत अचल लगा, पुरा सुन्ने को नहीं मिला उन काडियो, पर उनने जितना भी बोला ना, उसे साब जाए था कि उनने समझा, समझा इस बात को क कि अनुपामा नहीं जानती कि अनुपामा जान बुचके उसने कभी किसी का कुछ नहीं किया वो केरेक्टर ही ऐसा है और सच में इन ऐसे लोगों की वज़े से ही आज ठीका हुआ है अगर ऐसे अनुपामा जैसे लोग फैस्ता लेने लगे ने कि तुम्हारी माय तुम देखो तो उसके सामज में आएगा वो अनुपामा भी अपनी मा को निकाल दिया रोका नहीं कहीं नहीं पिर वो ही होता कि अनुपामा तुम तो इतनी समझदार थी तुमने क्यों जाने दिया तुमने मेरी बात क्यों मैं इमान लिया या अनुपामा भी अनुच की बात में आप गर के बाहर जाए इसा नहीं होता है यह गलत नहीं जही गलत whose करते है बोल Ты उस्पैस करती है जो सही होता है तो सेहिती भी वह थे सह तब समझ में आएगा शहर दिंपल को की परिवार का वैल्यू क्या है तो मुझे असा लगता है वह दिंपल को सुधारने के लिए वह दिखाएंगे मालती देवी कट्रेप कहां तक आगे जाता है उसके बारे में तुम बारे में बार नहीं बोलेंगे तो बीच में ऐसा कुछ हुआ था कि बहुत जादा बारिश हो गई थी और बारिश होने के जगा बच्चे जहां पर पार्टिस कर रहे थे तो वहां उस घर में रुखना पड़ा और उसी घर में जब अनुसको बुखार हो गया था तो उस वज़े से हर बात पर इंडरेक्शन देना की इस तरह की कलती है और घरा के इतनी सारी गालियां देना मतलब बापू जी को घर से रिकाल देना दिवाली वाले दिन तमासा करना बहुत कुछ की है उन्हें माफी कैसे मिल सकती है मतलब सब कुछ बा को माफी मिल सकती है वनराज को माफी मिल सकती है पार्टोष को म पाखी उस घर के पुछ भी नहीं रखते कपाडिया हो उसके सिर्फ जमाई भी नहीं लखते पर यूँ उस घर में है अनपवा उनको भी संभाल रही है जब वह सब के लिए वह सोचती है तो मालती मैं के लिए क्यों नहीं सोचे क्योंकि उनकी गुरू है वह एक गुरू और तरीका देख रही है तो मां भी नहीं बूल रही है जब तक अनुच्छ उने मां भी भूलेंगे तब तक वह भी मां बहूंते यह तो यह भी हम भी जानते हैं लेकिन एक चीज मुझे समझ नहीं आया कि आपने जो कहा कि बप्पा के विधाई के बाद समय कि हो जाएगी मौ कि यह कहां का जैस्टेज है काना जी दुर्गा मां जिसका जितना पूझा करना बगवान का जितना पुझा करना क्या मेकर's को शोभा दे रहा है अगर सागरपारे को इस हो से लिए समर को निकारना है तो उन्हें कोई अच्छे ट्रैक करके निकाले वरना विचब नगाएथ क्यों हर बार हर बार टेस्ट अनुज कोई क्यों देना पड़ता है शादी करना है तो अनुज कोई कोई सब कोई तेस्ट क्यों बन राच पादि तोष क्या दूद के घुले हैं उन लोग भी साथ में पाटी करने गए तो उन पर ब्लेम क्यों नहीं आ सकता है अधिक भी साथ में था उन पर भी ब्लेम आना चाहिए हर समय अनुच पर भी प्लेम क्यों कि यह स्टोरी दिखाने का कोशिश क्या कर रहे हैं मलब एक बार लविंग पाठ हो जाना चाहिए पती पती प्यार और घर को समालना और पिर एक्ट्रेक्शन यह स्ट्रियल दुनिया सही नहीं है इस नोट राइट इस ट्रैक को चींज किया जाए इस ट्रॉरी में अगर आपके सामने कि उनके यह बेटे को आप उपर गुलाने की प्लानिक कर रहे है इसका मतलब किया है कि अठर्धा से अपना वहरोस्त तोर देना चाहिए तो बच्छे भी स्वास्त होने चाहिए बच्चे भी शॉने वी एक्टिवेट होना चाहिए और पती को भी महान सब्ब और प्लस इस पती कहा फैसा नरज करते हैं इतने स्वार्थी ना बने कि उनकी माँ आई है तो रहने दीजिए अगर दस दिन भी रहती है एक बुजूर्ड लेडी को क्या चाहिए परिवार प्यार अगर वही नहीं बिलेगा तो कहां से वह तो अपनी गल्ती को एसास कर रही है ना कि मेरी गल्ती यहां पर है जब कोई म इस ट्री में पता नहीं क्या दिखाना चाहते हैं लेकिन यह बहुत बड़ा मिसंडर्सटाइणिंग एसे स्टोरी चल रही है बस समर की मौत ना दिखाए अगर दिखाना है तो समर कहीं बाहर चले जाए जैसे कि आपने कोई डांसिंग के लिए कि मैंते दिन के लिए बाहर ऐसे सब्सक्राइब के निवाट है जाए 5 मौट निकलता है थि और बहुत आपो अच्छा बूलती है और बहुत आच्छा समझाती है तो कास-बमेद के सीखूं और समझूं तो प्लीस मुझे भी अपडेट करते रहे हैं कि महीं मैं ऐसे करो आपको आपका भी मन है अगर भेजने का तो नंबर मैं आप से शेर करती हूं नंबर है 983315523 इस नंबर पर भेजिए बनिये हिस्सा अनुपमा के पब्लिक वोइस वीडियो का कीप वाचिंग हंगरी स्पिरिट्स चैनल थैंक यू सो मच